Hello and welcome to your own channel Lungsukh. Lungsukh BecauseEveryBreathMatters. और आज के वीडियो में हम डिस्कशन जारी रखेंगे हमारा, जो कि हमने पिछले वीडियो सीरीज से स्टार्ट किया है ऑन Interstitial Lung Disease, यानी कि फेफड़े सिकुड़ने की बीमारी। पिछले वीडियो में हमने जाना कि Interstitial Lung Disease के जो पेशेंट्स होते हैं, ILD के जो पेशेंट्स होते हैं, उन्हें किस तरह के सिम्टम्स होते हैं और क्यों Interstitial Lung Disease को डायग्नोज करना एक डायग्नोस्टिक चैलेंज बन जाता है, क्योंकि सिम्टम्स जो हैं वो बहुत ही कॉमन हैं और वो ओवरलैप करते हैं बाकी रेस्पिरेटरी कंडीशंस के साथ। कॉमन सिम्टम्स जैसे कि हमने डिस्कस किया पिछले वीडियो में कि सूखी खांसी हो सकती है मरीज़ को, चलने फिरने में सांस फूल सकता है, या फिर अगर Interstitial Lung Disease जैसा कि हमने बात किया कि वो कनेक्टिव टिश्यू डिसऑर्डर से रिलेटेड है, आर्थराइटिस से रिलेटेड है, तो पेशेंट को जॉइंट पेन्स हो सकते हैं या फिर बाकी सिस्टमिक सिम्टम्स हो सकते हैं। आज के वीडियो में हम जानेंगे कि इस Diagnostic Dilemma से बाहर निकलने का तरीका क्या है और क्या सही डायग्नोस्टिक प्रोटोकॉल एक पेशेंट को फॉलो करना चाहिए, एक फिजिशियन को फॉलो करना चाहिए ताकि Interstitial Lung Disease का डायग्नोसिस अचीव हो सके और वो मिस ना हो सके। तो जारी रखिए आज का वीडियो देखना। मैं आपका दोस्त DrAnkush स्वागत करता हूं आपका Interstitial Lung Disease के सेकेंड पार्ट के अंदर, to overcome the diagnostic dilemma. सबसे पहले तो ये ज़रूरी है कि पेशेंट का एक थरो क्लिनिकल examination करा जाए। कुछ बहुत इंपॉर्टेंट क्लिनिकल पॉइंटर्स होते हैं पेशेंट के examination के अंदर, जैसे कि एक चीज़ होती है जिसको हम कहते हैं कि नेल्स के अंदर किसी किसी पेशेंट को क्लबिंग हो सकती है। क्लबिंग का मतलब साधारण भाषा में आप समझिए कि नेल बेड्स जो है थोड़े फूले हुए होते हैं, ना, नाखून जो है वो फूले हुए मरीज़ नोटिस कर सकता है। पर ये हर एक मरीज़ में नहीं होता, किसी किसी subset of Interstitial Lung Disease में ऐसा हो सकता है। खास करके जैसा हमने पिछली वीडियो में जाना, एक एंटाइटी है Interstitial Lung Disease की जिनको कहते हैं idiopathic pulmonary fibrosis, IPF, smoking related ILD के अंदर ये बहुत कॉमनली देखने को मिलती है। इन पेशेंट्स में क्लबिंग हमारे को देखने को मिल सकता है। उसके अलावा कुछ और जनरल सिस्टमिक examination में चीज़ें दिखने को मिल सकती हैं, जैसे कि कनेक्टिव टिश्यू डिसऑर्डर वाले जो पेशेंट्स होते हैं उनके अंदर आर्थराइटिस के साइंस और सिम्टम्स हो सकते हैं, जॉइंट पेन हो सकता है, पेशेंट के नॉड्यूल्स बने हो सकते हैं फिंगर्स के अंदर। अगर स्क्लेरोडर्मा का पेशेंट है, यानी कि स्किन रिलेटेड डिजीज़ उसको है, तो सारे के सारे स्किन चेंजेस आ सकते हैं। वो हम किसी और सेपरेट वीडियो में स्क्लेरोडर्मा की स्किन फाइंडिंग्स डिस्कस कर सकते हैं। उसके अलावा एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ जो कि फिजिशियंस को नोटिस करनी चाहिए वो है एक्सरसाइज डीसैचुरेशन। एक्सरसाइज डीसैचुरेशन से हमारा क्या मतलब है कि मरीज़ को चलने फिरने के ऊपर जो सांस फूलता है उस वक्त ऑक्सीजन की मात्रा चार परसेंट से ज़्यादा ड्रॉप हो जाती है।
इसको हम कहते हैं एक्सरसाइज डिसैचुरेशन। ये Interstitial Lung Disease में और उसके अलावा कुछ और रेस्पिरेटरी कंडीशंस हैं उनके अंदर भी देखने को मिल सकती है। उसके अलावा क्लिनिकल examination जब आप करते हैं तो Interstitial Lung Disease का एक बहुत ही खास फीचर होता है कि फाइन एंड इंस्पिरेटरी क्रैकल्स होते हैं। इसका क्या मतलब है, मेरे पेशेंट्स के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी नहीं है ये बात को जानना, लेकिन फिजिशियंस के लिए जानना ज़रूरी है कि examination में जब आप चेस्ट को ऑस्कल्टेट करेंगे तो चेस्ट के अंदर कुछ स्पेसिफिक फाइंडिंग होती है जिसको हम fine end inspiratory crackles patients को देखने को, सुनने को मिल सकते हैं हमारे फिजिशियंस को। अब आते हैं डायग्नोसिस के आगे अगले वाले स्टेप्स पे, जो कि बहुत ज़रूरी हो जाता है कि जब एक पेशेंट का चेस्ट एक्सरे किया जाता है तो चेस्ट एक्सरे के अंदर जो है जाल सा बना हुआ दिखेगा। पेशेंट्स के लिए साधारण भाषा में यही जानना ज़रूरी है कि एक्सरे के अंदर जाल दिखता है। हमारे डॉक्टर मित्रों के लिए जानना ज़रूरी है, इसको हम कहते हैं कि रेटिकुलो नोडुलर इन्फिल्ट्रेट्स देखने को मिल सकते हैं। हर एक Interstitial Lung Disease के अंदर यूजुअल एक्सरे का कॉमन सा पैटर्न है रेटिकुलो नोडुलर इन्फिल्ट्रेट्स। जब इसी डायग्नोसिस को आगे एक्सपैंड करते हुए Ctscan करवाया जाता है, और वो भी खास करके Hrct with expiratory scan कराना बहुत ज़रूरी है, यानी कि इसको कहते हैं high resolution computerised tomography with expiratory scan. तो इसके अंदर Ctscan के अंदर, ये एक तरह का Ctscan है, इसके अंदर हर एक Interstitial Lung Disease का अपना एक स्पेसिफिक पैटर्न होता है। उसकी डिटेल्स में हम अभी नहीं जा रहे हैं क्योंकि वो बहुत ही टेक्निकल हो जाएगा। Hrct यानी कि Ctscan of chest के अंदर बहुत ही स्पेसिफिक पैटर्न्स देखने को मिलते हैं, जो कि हर एक डिजीज़ में अलग-अलग तरह के पैटर्न्स देखने को मिलते हैं। अगर एक IPF का पेशेंट है, इडियोपैथिक पल्मोनरी फाइब्रोसिस का, तो उसमें एक अलग CT pattern होगा। कनेक्टिव टिश्यू डिसऑर्डर रिलेटेड है तो उसमें एक अलग CT pattern होगा। ऑक्यूपेशनल लंग डिजीज में कुछ अलग फाइंडिंग्स होंगी, सार्कोइडोसिस में कुछ अलग होंगी, HP hyper sensitivity pneumonitis के अंदर कुछ अलग होंगी। हर एक का पैटर्न थोड़ा-थोड़ा अलग है और इसीलिए एक Pulmonologist और इसीलिए एक ट्रेन्ड रेडियोलॉजिस्ट का इसमें ओपिनियन बहुत ही ज़रूरी है। आगे बढ़ते हैं डायग्नोस्टिक प्रोटोकॉल के अंदर कि कुछ तरह की ब्लड इन्वेस्टिगेशंस भी बहुत बार हमारे डायग्नोस्टिक प्रोटोकॉल में बहुत ज़्यादा हमारे यूज़फुल होती हैं। जैसे कि पेशेंट्स हैं कनेक्टिव टिश्यू डिसऑर्डर्स के, तो उनके अंदर कनेक्टिव टिश्यू डिसऑर्डर का जो प्रोफाइल है, तो कनेक्टिव टिश्यू डिसऑर्डर के प्रोफाइल हम ब्लड सैंपल्स में करवा सकते हैं, उससे डायग्नोसिस की तरफ पहुंचने में मदद हो सकती है।
हाइपर सेंसिटिविटी न्यूमोनाइटिस एचपी की जहां हमने बात करी थी कि एचपी जो है उसका भी एक एचपी पैनल करके होता है, ब्लड टेस्ट के अंदर वो भी किया जा सकता है। इसके अलावा कुछ पेशेंट जैसे कि हमने सार्कोइडोसिस का बात किया तो सार्कोइडोसिस के लिए भी कुछ तरह के ब्लड टेस्ट कर सकते हैं, हालांकि वो नॉन स्पेसिफिक है। उनमें से एक टेस्ट है सीरम एस लेवल्स, तो वो करा जा सकता है। आईपीएफ को डायग्नोस करने के लिए या फिर ऑक्यूपेशनल लंग डिजीज़ को डायग्नोस करने के लिए स्पेसिफिकली कोई खास तरह का ब्लड टेस्ट नहीं अवेलेबल है। इसी डायग्नोस्टिक प्रोटोकॉल में जब हम आगे चलते हैं तो हम बात कर लेते हैं पल्मोनरी फंक्शन टेस्टिंग की क्या इंपॉर्टेंस है, यानी कि हमारे पेशेंट्स के लंग फंक्शंस के ऊपर क्या असर पड़ता है। जैसा कि हमने जाना कि पेशेंट्स को चलने फिरने में सांस फूल रहा है और सूखी खांसी आ रही है, तो इसकी वजह उनके लंग्स का फाइब्रोस होना है, यानी कि उनके लंग्स का फेफड़ों का सिकुड़ना है, जो कि पल्मोनरी फंक्शन टेस्टिंग के अंदर भी रिफ्लेक्ट होता है। pft के अंदर बहुत ही कॉमनली एक रिस्ट्रिक्टिव पैटर्न देखने को मिलता है। मेरे पेशेंट्स को बस ये जानना ज़रूरी है कि pft में क्योंकि लंग्स उनके सिकुड़ रहे हैं तो pft में यानी कि उनके लंग फंक्शंस की वैल्यू कम हो जाएंगी। मेरे फिजिशियन दोस्तों को और मेरे बाकी डॉक्टर मित्रों को ये जानना ज़रूरी है कि उसके अंदर pft में रिस्ट्रिक्टिव पैटर्न वो देख पाएंगे, जिसके अंदर FEV1 की वैल्यू कम होगी, FVC की वैल्यू कम होगी। अब नेचुरली जब FEV1 और FVC value दोनों कम है तो रेशियो जो हम देखते हैं FEV1 by FVC का वो नॉर्मल रहेगा। इस तरह से रिस्ट्रिक्टिव पैटर्न एक ILD के मरीज़ के अंदर pft में देखा जा सकता है। pft का नेक्स्ट स्टेप रहता है DLCO, यानी कि diffusion capacity of carbon monoxide. जैसा कि हमने पिछले वीडियो में जाना कि ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का आना जाना जिस एल्वियोलाई के अगेंस्ट में होना है, जहाँ पे गैस एक्सचेंज होना है, जब वहाँ पर पे एक जाल बन जाएगा इंटरस्टिशियम में तो ये गैस एक्सचेंज हैम्पर हो जाएगा, जिसी की वजह से जो हम टेस्ट करते हैं DLCO, DLCO की वैल्यूज़ के अंदर गिरावट आ जाता है। तो ये बहुत ही कॉमनली करे जाने वाला टेस्ट है। इसके अलावा बहुत ही रेयरली पहले आज से कुछ वर्ष पहले अगर मैं बोलूँ near by seven to ten years ago open lung biopsy भी किया जाता था, यानी कि हमारे कार्डियोथोरेसिक सर्जन्स जो हैं उनकी मदद से हम ओपन लंग बायोप्सी करते थे ताकि हम एक डेफिनेटिव डायग्नोसिस के ऊपर पहुंच सकें। लेकिन आज की डेट में with adequate clinical examination, history taking, as well as with use of uh, high resolution computerized tomography and in certain cases with the help of blood test, majority cases में हम डायग्नोसिस बना लेते हैं। फिर भी किसी किसी केसेस में जहाँ पे Diagnostic Dilemma रहता है, कुछ केसेस में हम लंग बायोप्सी कर सकते हैं जो कि ब्रोंकोस्कोपी के ज़रिए करी जा सकती है, ब्रोंकोस्कोपिक लंग बायोप्सी करी जा सकती है जो कि ट्रांस ब्रोंकियल लंग बायोप्सी होती है। ये मेरे फिजिशियन दोस्तों के लिए भी जानना ज़रूरी है। ट्रांस ब्रोंकियल लंग बायोप्सी करी जा सकती है या फिर आजकल की मोडालिटी जो कि बहुत कॉमनली चल रही है वो है क्रायो क्रायोबायोप्सी। क्रायोबायोप्सी में बहुत अच्छे बिट्स हमारे को मिल सकते हैं। कुछ पेशेंट्स में hyper sensitive pneumonitis versus sarcoidosis को डिफ्रेंशिएट करने के लिए हम ब्रोंकोस्कोपी गाइडेड लवाज भी कर सकते हैं, जिसके अंदर ब्रोंकोस्कोपी के ज़रिए एयरवे में से कुछ सिक्रीशंस निकाले जाएंगे जिसको आगे सब्जेक्ट किया जाएगा कुछ इन्वेस्टिगेशंस पे, उससे भी डायग्नोसिस अचीव करने में हेल्प हो सकती है।
तो आज की वीडियो में हमने जाना कि क्या-क्या यूज़ है हमारा history taking का, क्लिनिकल examination का, x ray, CT scan, pft with DLCO के अंदर कुछ ब्लड इन्वेस्टिगेशंस और ब्रोंकोस्कोपी के बारे में कुछ बहुत ही ब्रीफ में हमने संक्षेप में बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी आपसे आज शेयर करी है। वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और बाकी सबके साथ शेयर ज़रूर करिए ताकि ये इन्फॉर्मेशन ज़्यादा से ज़्यादा मरीज़ों के पास पहुंच पाए और डायग्नोसिस करने में हम डिले ना करें ताकि हम जल्दी से जल्दी ट्रीटमेंट स्टार्ट कर पाएँ। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि ऐसे रेगुलर वीडियोस आपको मिलते रहें और अपडेट आपको मिलते रहें। Interstitial Lung Disease के पार्ट थ्री ऑफ द video के अंदर जानेंगे कि क्या-क्या ट्रीटमेंट ऑप्शंस हमारे पेशेंट्स के लिए अवेलेबल हैं। उसमें हम ड्रग्स के बारे में जानेंगे और किस तरह की मोडालिटी से उनकी मदद हो सकती है, रिहैबिलिटेशन में क्या कर सकते हैं, वैक्सीनेशन में क्या कर सकते हैं, वो सारी जानकारी हम लेंगे पार्ट थ्री ऑफ द video में। आज की वीडियो के लिए इतना ही। मैं आपका दोस्त DrAnkush इजाज़त चाहूँगा आपसे। Thank you so much for watching this video and thank you so much for liking and sharing our content. We hope that we are adding tremendous value to you. Thank you so much.